हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे class6 Chapter 8 decimals की Exercise 8.6 का क्वेश्चन नंबर 2। देखिए इसमें आपको क्या करना है, सेपरेट करना है। आपको देखो लिखा हुआ find the value of, value find out करनी है, लेकिन आप देखोगे तो सभी में आपको जितने भी पार्ट दे रखे हैं इसमें सब्ट्रैक्शन दे रखा है। तो किसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करना है, 9.756 में से सब्ट्रैक्ट करना है 6.28 को। लेकिन इतना याद रखना है कि पॉइंट के नीचे पॉइंट आएगा। तो 6 ये हो गया एंड 28 हमने यहाँ पे लिखा। तो अब देखिए जब आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो 6 के नीचे तो कुछ भी नहीं दे रखा, तो जहाँ पे कुछ भी नहीं दे रखा हम वहाँ पे क्या करेंगे, 0 लिखेंगे। तो ये कितना हो गया, 6 माइनस 0 is 6 and 5 में से सब्ट्रैक्ट होता नहीं, that means it will become 15 and 15 में से 8 जाएगा तो ये हो जाएगा 7 एंड अगेन ये कितना बचेगा हमारे पास 6 and 6 minus 2 is 4 and this is 9, 9 minus 6 is 3। तो आपके पास आंसर कितना हो गया, 3.476। तो आपको अगेन क्या याद रखना है, सब्ट्रैक्शन आपको आता है मुझे पता है, ठीक है, लेकिन आपको क्या याद रखना है कि कैसे सॉल्व करना है, डेसिमल के नीचे डेसिमल रखना है। तो एंड जहाँ पे कुछ भी नहीं वहाँ पे हमने 0 लिखा है। तो नेक्स्ट इज 21.05, इसमें से आप क्या माइनस कर रहे हैं, अगेन 15.27, पॉइंट के नीचे पॉइंट है, इतना याद रखना है ना। अब इसको तो आप इजीली सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, तो कितना हो जाएगा ये, दिस विल बी 15, 15 में से 7 माइनस करेंगे तो 8, now after that it will become 9, 9 में से 2 माइनस किया तो 7 एंड ये 0 है, 0 में से 5 नहीं जाएगा, again it will become 10 and 10 minus 5 is 5। तो आपके पास यहाँ पे कितना बचा है 1 एंड 1 माइनस 1 इज 0। मैं सब्ट्रैक्शन थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि आपको बस जो समझने का है वो है decimals, कि decimals को कैसे सॉल्व करते हैं और decimals के केस में हम क्या करते हैं, ये आया है आपके पास मेन समझने का। ओके, उसके बाद इसके दो पार्ट्स और हैं, एक C and last one D बचेगा आपके पास। सी में क्या लिखा हुआ है, इट इज फिफ्टीन, फिफ्टीन नहीं 18.5, 18.5 में से माइनस करना है 6.79 को, तो डेसिमल के नीचे डेसिमल 6 एंड ये हो गया 7 एंड 9। उसके बाद क्या करना है नेक्स्ट, उसके बाद जो आपको है वो याद रखना है कि ये यहाँ पे हमारे पास जहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ हमें क्या लिखना पड़ेगा, 0 0 हो गया एंड उसके बाद सब्ट्रैक्शन कर दीजिए। 0 में से 9 माइनस नहीं होता, 10 एंड 10 माइनस 9 इज कितना हो जाएगा 1, it will remain 4 and 4 में से अगेन 7 माइनस नहीं होना तो कितना हो जाएगा 14, 14 में से 7 माइनस करेंगे तो 7 एंड यहाँ पे हमारे पास कितना बचा है 7 एंड 7 माइनस 6 इज कितना हो गया 1 एंड 1 माइनस 0 इज 1। तो आपके पास आंसर कितना आ गया, इट इज seven one. कितना आंसर आया है? 11.71। And last the this is 11.6 and इसमें से आप माइनस कर रहे हो 9.847। तो आपको ये याद रखना है, पॉइंट के नीचे पॉइंट एंड 9 8 4 7 है, जहाँ पे कुछ भी नहीं है वहाँ पे लिख लिया हमने 0। सब्ट्रैक्ट करेंगे, देखिए 0 में से नहीं होगा तो यहाँ पे लेके जाएंगे 10, again it will remain 9 and again it will become 10 and ये कितना बचेगा आपके पास 5। तो 10 minus 7 is 3, 9 minus 4 is 5 and again 5 में से 8 माइनस सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो it will become 15 and 15 minus 8 is 7 and ये आपके पास 0 है तो अगेन 0 में से नहीं होगा सब्ट्रैक्ट, तो अगेन 10 माइनस 9 इज 1 एंड यहाँ पे 0 बचा है। तो सब्ट्रैक्शन करने के बाद 1.753। सब्ट्रैक्शन आपको बहुत अच्छे से आता है, लेकिन जो नहीं आता है वो क्या है, जो आपको सीखना है वो क्या है, I think अभी तक तो आपको आ भी गया होगा कि डेसिमल के नीचे डेसिमल रखना है, पॉइंट के नीचे पॉइंट एंड बाकी जगह पे 0 एंड उसके बाद सब्ट्रैक्ट करना है। तो इसका आंसर आ गया हमारे पास 1.753। Thank you.